जिस पर चर्चा शुरू हुई थी, अभिलाष जी ने जिस पर काफ़ी कुछ कहा, तो मैंने सोचा कि भाई उसको पहले जो है एक दृष्टांत से स्थापित कर दिया जाए कि कहाँ पे राम होते हैं और कहाँ पे धन होता है, इसका एक अलग वो होता है। सोलहवीं सदी में तुलसीदास जी ने जब रामचरितमानस लिख रहे थे तो वो शुरू में राम राम ही करते थे।
सर बहुत ज़्यादा विषयांतर ना हो बस लेकिन ना।
हाँ हाँ, तो बाद में उन्होंने बाद में उन्होंने एक लाइन लिखी अंत में कि तुलसी जग में दो ही बड़े, एक पैसा एक राम, राम नाम से मुक्ति है, पैसे से सब काम। तो ये आपके उस आ, आ, वक्तव्य को जिस जो आपका शीर्षक है उसको करस्पॉन्ड करता है कि भाजपा को पैसे से काम है और पैसा अगर उनको मिल रहा है तो बाकी सब कुछ दरकिनार किया जा सकता है और होता है, कर दिया है। और योगी जी गए, उन्होंने माल का जाके उद्घाटन किया और उस उद्घाटन में आप अब बाकी लोग कह रहे हैं कि भाई वो हमेशा ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। ठीक है, ये स्टीरियोटाइप एक राजनीति होती है, एक क्लासिफाइड राजनीति होती है, एक अवसरवादिता की राजनीति होती है, एक परंपरा की राजनीति होती है। तो वर्तमान में अवसरवादिता की राजनीति चल रही है और वर्तमान में अगर अवसरवादिता की राजनीति चल रही है तो उसको बाकी लोग करेंगे और कर रहे हैं। इसमें आप ये कहें कि भाई ये इवैल्यूएट कर रहा है तो हाँ, वो इवैल्यूएट भी कर रहा है, वो इम्प्रोवाइज कर रहा है तो इम्प्रोवाइज भी कर रहा है, अपने को सुधार रहा है, अपने को समय के साथ ढाल रहे हैं, अपने को परिस्थितियों के साथ ढाल रहे हैं। अब आप ये सोचिए कि क्या आज के 10 साल बाद भी भाजपा इसी तरीके की ऑर्थोडॉक्स होगी? आज के बाद 10 साल बाद आप ये सोचते हैं कि महंत राजू दास जो है वो इसी तरीके के कट्टरवादी बयान दे रहे होंगे? शिशिर चतुर्वेदी तो आज नजरबंद कर दिए गए, पुलिस ने उनको नजरबंद कर दिया। तो एक दूसरा पक्ष उसका ये भी है कि आप देख लीजिए कि भाई उन्होंने
लेकिन सर आज से दस साल पहले तो ऐसी बोल रही थी, आज दस साल बाद भी ऐसी बोल रही है। आगे के लिए क्या गारंटी कैसी है?
दस साल पहले कुछ दस साल पहले दस साल पहले की भाजपा को आप देख लीजिए, जनसंघ को देख लीजिए, जनसंघ के बाद की भाजपा को देख लीजिए, भाजपा के बाद के वर्तमान को देख लीजिए, मतलब अटल बिहारी वाजपेयी का फेस देख लीजिए, आज की स्थिति देख लीजिए, अगले दस साल का अनुमान लगा लीजिए कि इसके आगे क्या होना है। तो आप ये समझ लीजिए कि आप अपने को कंपार्टमेंट में बंद करके एक कंपार्टमेंट की राजनीति, एक कंपार्टमेंटलाइज्ड राजनीति जो है वो नहीं कर सकते हैं और वो चलेगी भी नहीं। उस स्थिति में आपको या तो उस उस स्थिति में या तो आपको मार्क्सवादी बनना पड़ेगा, आपको कम्युनिस्ट बन जाना पड़ेगा कि आप इस एक स्टीरियोटाइप राजनीति में आप उस जगह पर जाएंगे या आप नाजी बन जाएं, तो वो चीजें नहीं है।
जी सर।
इवैल्यूएट करने की राजनीति है, इवैल्यूएट हो रहा है, नई परिस्थितियां राजनीति में उदय हो रही हैं। और अब देखिए ये है कि आज की तारीख में इसी मुसलमानों का एक बड़ा अभिजात्य वर्ग अगर आप आज की तारीख में देखें तो वो धीरे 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 करके भाजपा के साथ जुड़ता चला जा रहा है। मैं नहीं कहता कि वो पूरी तरह से उसका एक प्रतिशत हो सकता है, हो दो प्रतिशत हो, इससे ज्यादा नहीं होगा, लेकिन उनको पता है कि भाई आगे आने वाले समय में फिलहाल ये हटने वाले नहीं है, विपक्ष इतना मजबूत नहीं है, एकाएक परिवर्तन होने की संभावना नहीं दिख रही है और उन्हें पता है कि भाई अभी अगले पांच साल दस साल तक तो शासन यही करेंगे। तो उस स्थिति में क्या होगा, मुसलमान अगर अपना वोट बारह पंद्रह बारह
लेकिन ऐसा होता सर तो पिछले कुछ वक्त पहले ही जामा मस्जिद पर और तमाम जगहों पर विरोध प्रदर्शन हुआ था। अगर ऐसा होता तो वो चीजें दिखाई नहीं देती।
हाँ, मैं वही कह रहा हूं कि बारह बारह पंद्रह प्रतिशत वोट जो है उसको आप लेके अगर चले भी जाएंगे, किसी एक पार्टी को आप कंसोलिडेट करके वो सारा परसेंटेज ऑफ वोट डाल भी देंगे, कर क्या लेंगे? कोई बड़ा परिवर्तन तो होगा नहीं। पंद्रह से वो अट्ठारह प्रतिशत भी हो जाए, पूरी पोलराइज वोटिंग करा लीजिए, एक तरफ हो जाए सब कुछ, तो भी क्या होगा भाई? कोई अब दूसरी तरफ आप देख लीजिए, दूसरा साइड देख लीजिए, इतना डराया गया है, इतना लोगों को खौफ पैदा कर दिया गया है। आप देखिए गजवाए हिंद, न जाने कौन हिंद, अभी वो क्या एक दो हजार सैतालीस का प्लान, 2036 का प्लान, और न जाने कौन कौन से प्लान अभी धीरे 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 करके खुल के सामने आएंगे, जिन पर चर्चाएं होती रहेंगी, एक नैरेटिव बनेगा, सेट होगा कि भाई कश्मीर में ऐसा हो गया, बहुत जगह बहुलतावादी हो गए मुसलमान और उनकी जो है आबादी का एक्सप्लोजन होने जा रहा है, आप लोग डरिए, हम खौफ में डरेंगे। और उनका एक वोट का जो प्रतिशत है, जो हिंदू मतों का प्रतिशत है, वो पोलराइज होगा और वो अपने काम में कामयाब होंगे, ये तो बिल्कुल तय है। और वो अपनी रणनीति के हिसाब से बिल्कुल सही चल रहे हैं और बिल्कुल सही काम कर रहे हैं। एक एक पैर, एक एक कदम बाकायदे परख के, देख के रख रहे हैं और रणनीति के हिसाब से रख रहे हैं। अब जैसे अभिलाष जी अभी कह रहे थे कि ये परिस्थितियां जो है वो धीरे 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 करके इस तरीके की आ रही हैं कि ऐसे लोगों को जो है आप पैसा है तो आप आ जाएंगे और आपको कहा जाएगा कि जी ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आप आ जाइए, आपका आपके सारे पाप धुल गए, आप जो है चितपावन ब्राह्मण हो गए और आप चले आइए। चितपावन ब्राह्मण क्या थे मालूम है? चितपावन ब्राह्मण जो है वास्तव में जो यहूदी लोग थे जो वहां से भगाए गए थे नरसंहार के बाद, वो जब आए थे कोंकण के तट पर और उसके बाद वो आए तो उनको जो है महाराष्ट्र के लोगों ने, शिवाजी के जो पुरोहित लोग थे उन्होंने उनको जो है धर्म में वापसी कराया था और उनको कहा था कि आज के बाद आपका आपको हम ये मंत्र देते हैं, इससे आप चितपावन हो गए।
ऐसी ही कुछ परिस्थितियाँ मुसलमानों के साथ भी होंगी। घर वापसी का एक बड़ा आंदोलन दिखाई दे रहा है, घर घर वापसी एक बड़ा नैरेटिव बन रहा है कि घर वापसी, घर वापसी, घर वापसी होनी चाहिए कि आप इसी खून के हैं, आपके जेनेटिक्स जो है पहले के ऐसे थे और आप पहले ठाकुर थे, ब्राह्मण थे या जो भी थे, आप आएँगे, आपका स्वागत होगा।
जी सर, जी सर, हम्म।
तो उस स्थिति में क्या होगा कि एक वर्ग विशेष जो है वो धीरे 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 मुड़ता चला जाएगा और वो अपने उस नैरेटिव को स्थापित कर देंगे कि देखिए हमने जो है वो हिंदू राज्य स्थापित किया, हमने हिंदुत्व स्थापित कर दिया, हमने वो सारा कुछ जो हमने कहा था, वादा किया था, हमने अपने नैरेटिव में कहा था, हमने अपने।
ठीक। ठीक है सर, मतलब ये है कि कुल मिलाकर के बीजेपी जो है वो अपनी स्ट्रेटजी चला रही है और वो चल जाएगा सारा काम।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.